आलो प्रेश्ट and very happy world arthritis day आलाकि arthritis में कोई happy होने वाली बात नहीं है वो तो जिसको होता है उसी को बता होता है कि उसमें कितना दरद होता है कितना भेल होता है तो आज हम कुछ arthritis के बारे में बात करेंगे दोस्तों arthritis दो टाइपस के होते हैं एक primary osteoarthritis जो के उम्र के साथ होता है जैसे कि हमारे गर में जो बड़े हैं उनको 60 साल, 70 साल के उमर में जो उटने में दुखावा होता है वो primary osteoarthritis है काफी हद तक इसको रोकना बहुत सा नामुमकिन है वो पहले से decided होता है कि इसको गव arthritis की असर होने वाली है पर हम इसकी असर को कम कर सकते हैं अगर हम regular exercise करते हैं अगर हमारा muscle balance अच्छा है pelvic girdle core muscle के अंदर अगर हमारी bone की qualities अच्छी है तो जो arthritis अगर आपको X-ray में ज्यादा दिखाता है वो उसकी असर आपको कम होगी compared to आपके friend जिसको arthritis X-ray में कम दिखा रहा है वो उनको दुखावा बहुत ज्यादा है दूसरा जो arthritis है वो है secondary osteoarthritis now secondary osteoarthritis याने ऐसी कोई वज़े थी जिसका time पे इलाज ना होने की वज़े से अभी हमें arthritis याने गसारा हुआ है गुटने में जो हम बहुत common देखते हैं वो ये है कि गुटने के अंदर के जो ligament की injury है या तो गद्दी फटी है तो उसको अगर time पे हमने इलाज नहीं किया तो वो आगे जाके arthritis में तब्दीन हो सकता है दोस्तों, ligament याने उटने के अंदर चार ऐसे structures आये हुए हैं जो उटने की दोनों हट्टियों को बहुत अच्छे से एक दुसरे के साथ पकड़ के रखती है जब हम गिर जाते हैं, accident होता है जब sports में कोई injury होती है तो वो जो ligament है उसमें injury होती है तो उसके कारण कभी-कभी पैर लचक जाता है काफी टाइम हम देखते हैं कि लोग उसको निगलेक करते हैं टाइम पे उसका इलाज नहीं करवाते हैं और दो साल, तीन, साल, चाल साल के बाद जबके पेशेंट की उम्रों बहुत कम है 45 साल है, 40 साल है तब वो आर्थराइटिस के शिकार बन जाते हैं अगर हम उसका टाइम पे इलाज करें अगर हम उसका दुरबीन से सरजरी करके आर्थरोस्कोपी करके अगर हम उसको वापिस से रिपैर कर दे करके तो हम इस आर्थराइटिस से बहुत हद तक बचसकते हैं तो מेरा आज का आपको मेसेज यही है अगर आपको यह लिगामेंट सर्जरी लिगामेंट इंजरी है तो उसको टैम पे इलाज करवा ली जैए, उसकी टैम पे surgery करवा लीजिए क्योंकि ये जो आर्थ्रोस्कोपी है ये जो दुर्वित की surgery है वो बहुत ही छोटी surgery है और उसके results काफी अच्छे हैं दूसरी जो injury है गुटने के अंदर वो है गद्धी फट्चाना जिसको हम meniscus injury बताते हैं दोस्तों ये दोनों चीजों के बहुत डीटेल्ड वीडियो जो मेरा page है facebook page उसके उपर है पंदरा मिनिट का जिसमें ये सारी चीज़े बहुत डीटेल में समझाई गई है जो लिगामे तो हमें दर्द होता है clicking, locking ये सारे problems होते हैं अगर हमने उसको टाइम से दुर्विन से आर्थ्रोस्कोबी से रिपैर कर दे तो वो जो कुशन है वो जो उटने के अंदर आया हूँ एक बैड है वो वापिस से अपने अपना काम करने लगता है और आगे जाके वो आर्थ्रा दे के मौके पे एक ही मैसेज में कहना चाहूंगा कि आर्थ्राइटीस को हो सके उतना आप अपने से दूर रखे जब भी अगर नीग के अंदर गुटने के अंदर या किसी भी जॉइन के अंदर ऐसा कोई भी प्रॉब्लेम हो तो टाइम से उला उसका इलाज करवा लिए थ कि घी जब गुटन के अंदर उका इलाज को सब diceताश्स कन।